Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से शिक्षक बहाली से संबंधित है। आज का पीसी यानी प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने देखा होगा, लगभग 44 मिनट का था, उसी का निचोड़ लेके आए हैं कि क्या कुछ बताया गया। अगर कुछ पॉइंट छूट गए हैं तो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा, उसे हम पिन कर देंगे ताकि सभी अभ्यर्थी उसे समझ सके। इसमें देखा जाए तो टोटल जो आज का अपडेट है उसमें हमने 10 पॉइंट रखे हैं। 10 में से आप देख सकते हैं 9 पॉइंट इसमें आपको मिलेगा और एक जो पॉइंट है उसे नंबरिंग हमने नहीं किया है क्योंकि वो एक प्रश्न भी खड़ा करता है। क्या है, चलिए एक एक करके देखते हैं। जो विदाउट नंबरिंग का है, जिसे सबसे पहले हमने रखा है, वो है विस्तृत सिलेबस नहीं होगा जारी, यानी आपको विस्तृत सिलेबस नहीं मिलने जा रहा। अब ये प्रश्न क्यों बार बार अभ्यर्थी पूछ रहे हैं कि नहीं नहीं हमें सिलेबस बता दीजिए, बता दीजिए सिलेबस क्या होगा क्या नहीं, क्यों ये बार बार पूछा जा रहा है? इसका जवाब मतलब या तो समझा नहीं पा रहे या जो भी हो, तो यहाँ पे इसे समझने की कोशिश करते हैं कि वो जानना क्या चाहते हैं। तो देखा जाए को दो पेपर आपको देखने को मिल रहा है सभी के लिए। एक तो हो रहा है हिंदी इंग्लिश का जो क्वालिफाइंग नेचर का है, तो कम से कम इन्हें ये ज़रूर बता देना चाहिए कि जो क्वालिफाइंग नेचर का हिंदी इंग्लिश है उसमें क्या पूछा जाएगा, ग्रामेटिकल होगा कि क्या होगा क्या नहीं होगा, कुछ टॉपिक वगैरह दे देना चाहिए। कुछ देर का काम है, वो हो जाएगा तो उससे क्लियर हो जाएगा, ताकि वो उन सारी चीज़ों को बच्चे देख लेंगे और ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। नहीं तो आप कुछ भी पूछ दीजिएगा, कुछ भी पूछते रहिएगा, इससे अच्छा है कि वो ज़रूर दे दें। अगर आपको हिंदी या अंग्रेजी के कुछ पूछना है कि कहाँ से उत्पत्ति हुआ, क्या है उसका इतिहास भी कुछ पूछना है, तो उसे भी इंक्लूड कर सकते। मतलब ये कर देते कि बच्चों को और आसान हो जाता और अच्छा भी हो जाता है, ताकि समझ में आता है। पहला चीज़ सिलेबस डिमांड करने का, को ये हो गया, हमने बताया हिंदी और इंग्लिश जो क्वालिफाइंग नेचर का पेपर है उसके बारे में इसलिए डिमांड कर रहे हैं। दूसरा सिलेबस का डिमांड क्यों हो रहा है मेन पेपर में? मेन पेपर में वन टू फाइव के जो बच्चे हैं या नाइन टू टेंथ के बच्चे हों, चाहे एलेवन ट्वेल्थ के बच्चे हों, पहला उनका प्रश्न ये बन रहा है कि किसमें कितने प्रश्न पूछे जाएंगे। जैसे में अगर हम बात करें एक से पाँच की, जो बहुत ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं बच्चे कि सिलेबस जारी कीजिए, को एक से पाँच में जो प्रश्न पूछे जाएंगे वो किसमें कितने प्रश्न पूछे जाएंगे। जैसे आपने डाल दिया कि पर्यावरण अध्ययन से, पर्यावरण आपने शब्द यूज किया कि पर्यावरण से संबंधित इस ए, मतलब पर्यावरण से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, आपने ये नहीं क्लियर किया कि कितने प्रश्न पूछे जाएंगे। राष्ट्रीय आंदोलन से अगर प्रश्न पूछे जाएंगे तो कितने प्रश्न पूछे जाएंगे। इसके अतिरिक्त देखा जाए और भी आपने टॉपिक अगर भूगोल डाला है तो भूगोल से कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, गणित आपने डाला है तो गणित से कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, रीजनिंग आपने डाला है कि रीजनिंग से संबंधित कितने प्रश्न पूछे जाएंगे। ये क्लियर करने में क्या जाता है, क्लियर हो जाना चाहिए था। पहला चीज तो ये ये किसी को नहीं पता कि किससे संबंधित कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, भले ही कोई इतना बता दे कि हाँ इतने प्रश्न पूछे जाएंगे, वो अलग बात है।
तो पहला चीज़ ये है। और नाइनटीन्थ में भी देखा जाए तो चालीस प्रश्न अब हो गए हैं, क्योंकि डेढ़ सौ की जगह एक सौ बीस हो गए तो चालीस प्रश्न है, तो उसमें भी ये थोड़ा बहुत क्लियर हो जाए, उनको तो उतना दिक्कत नहीं है। लेकिन दूसरा क्या है, सिलेबस के बारे में जानने के बच्चे क्यों इच्छुक है। एक तो हो गया कि किसमें कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, इसके लिए बच्चे बेचैन, अभ्यर्थी बेचैन है। दूसरा ये है कि अभी कहा गया है कि वन टू फाइव के लिए आप एनसीईआरटी देखें। पहले क्या कहा गया था, एससीईआरटी यानी बिहार के जो, बिहार में जो बुक चलते हैं, जो बिहार टेक्स्ट बुक वगैरह जो चलते हैं, उसे देखिए। अब कहा जा रहा है कि एनसीईआरटी देखिए। अब बच्चे कंफ्यूज हैं, जो हिंदी के हैं, इंग्लिश के हैं, जो भी है, कि हम इसे देखें उसे देखें, थोड़ा सा अंतर है। सोशल साइंस वगैरह में भी देखिए वो थोड़ा सा अंतर है। तो ये केवल वन टू फाइव के लिए जिक्र करता हुआ कहा गया कि वन टू फाइव वाले पर्यावरण की बात किया जाए तो वो मेरे ख्याल से एनसीईआरटी देखना चाहिए, लेकिन इन्हें भी जरूर क्लियर कर देना चाहिए एनसीईआरटी की बिहार टेक्स्ट बुक। फिर से ये मतलब एक स्टैंड पे होना चाहिए, नहीं बिहारी टेक्स्ट बुक का है कि वहीं से पूछेंगे हम प्रश्न, तो ये भी क्लियर होना चाहिए ताकि एक से पाँच वो देख सकें। डायरेक्ट लिख देना चाहिए कि हाँ पर्यावरण से इतने प्रश्न रहेंगे, सामाजिक विज्ञान से इतने प्रश्न रहेंगे, इससे इतने प्रश्न रहेंगे, क्लियर लिखा हुआ होना चाहिए। और बिहार के टेक्स्ट बुक से ये प्रश्न पूछे जाएंगे, ये भी लिख देने में क्या जाता है। तो ये जो है इसीलिए हमने सबसे ऊपर रख दिया कि विस्तृत सिलेबस नहीं दिया जाएगा, लेकिन ये जरूर क्लियर हो जाना चाहिए था जो अभी तक दिक्कत है। तीसरा एक और प्रश्न जो चल रहा है वो है गणित का, विज्ञान का और सामाजिक विज्ञान का। प्रश्न क्या है, तो सामाजिक विज्ञान वाले ये चाहते हैं कि सर हम दो विषय का तैयारी करें कि चार विषय का तैयारी करें, यानी इतिहास, नागरिक, भूगोल, नाइन टेंथ की बात कर रहा हूँ मैं, जो अस्सी नंबर का क्वेश्चन, इतिहास, नागरिक, भूगोल और आपका चौथा क्या है, अर्थशास्त्र, चारों की तैयारी करें, एक की तैयारी करें। दूसरा गणित वाले पूछ रहे हैं कि गणित के साथ फिजिक्स भी आएगा, केमिस्ट्री आएगा कि गणित फिजिक्स आएगा, क्या आएगा, क्योंकि फिजिक्स केमिस्ट्री वाले भी शामिल हो रहे हैं। तीसरा साइंस वाले के साथ क्या तीनों आएगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो। तो देखिए चुनाव करने का, देखिए इसका हम आंसर देने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये गवर्नमेंट को ज़रूर क्लियर कर देना चाहिए कि क्या होगा क्या नहीं। तो हम इसका आंसर देने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए इन्होंने जो भी कहा है कि जो एक परीक्षा होगा उसमें जो चूज करने का ऑप्शन आएगा, विषय चूज करने का, वो केवल वाणिज्य में आएगा। वो किस में आएगा, केवल वाणिज्य में आएगा और किसी में नहीं आएगा। क्योंकि जाहिर सी बात है जो शिक्षक पढ़ाते हैं वही आपसे पूछे जाएंगे। यानी आपका टोटल, अगर सामाजिक विज्ञान की तैयारी कर रहे हैं तो टोटल तैयारी कीजिए, इतिहास, नागरिक, भूगोल, अर्थशास्त्र, चारों। अगर गणित की तैयारी कर रहे हैं तो पूरा गणित कीजिए, विज्ञान की तैयारी कर रहे हैं तो पूरा विज्ञान कीजिए। अभी तक मुझे जहाँ तक समझ में आया, जो भी आगे हो, लेकिन ये सारी चीज़ स्टैंड क्लियर हो जाने चाहिए पहले ही कि हाँ ये ऐसा है, ये ऐसा है, ये ऐसा है, ताकि बच्चे अच्छे तरीके से तैयारी कर सकें। लेकिन मुझे जहाँ तक समझ में आया वो ऐसा ही रहना चाहिए।
जहाँ तक मुझे समझ में आया। तो सिलेबस के बारे में जो भी आपके डाउट थे मुझे लग रहा है कि क्लियर हो गए। और ये एनसीईआरटी और बिहार टेक्स्ट बुक का है तो थोड़ा सा अंतर है, लेकिन हम कहेंगे कि वन टू फाइव में आप एनसीईआरटी देख लीजिए, इसके एबव ऊपर में जाइए तो बिहार टेक्स्ट बुक देख लीजिए। अब इन्हें तो क्लियर कर देना चाहिए, थोड़ा सा लिखित रूप में दे देना चाहिए। इनका अगर नोटिफिकेशन आता है तो ये सारी चीज़ अगर जिक्र रहते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। नोटिफिकेशन मेरे ख्याल से कल आपको मिल जाएगा, क्योंकि इसके बाद आपका एक जून स्टार्ट हो जाएगा, तो उससे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अप्लाई कब से होगा तो अप्लाई आपको कुछ दिन और टाइम मिलेगा। कुछ दिन कहने का मतलब ये कि चौदह पंद्रह जून से आपको अप्लाई करने का मौका देखने को मिल सकता है। लेकिन तैयारी आप जरूर करते रहें, निगेटिव मार्किंग निश्चित रूप से रहेगा। तो चलिए अब हम पॉइंट वाइज बात कर लेते हैं। तो एक चीज़ हमने प्रश्न पहले भी उठाया था कि बताइए सौ प्रश्न रहेंगे तो दो घंटा और डेढ़ सौ प्रश्न रहेंगे तो भी दो घंटे, तो इसे थोड़ा सा कम कर दिया गया है। और ये डेढ़ सौ प्रश्न अब नहीं रहेंगे पेपर टू में, यानी मेन पेपर में क्या होगा, डेढ़ सौ प्रश्न नहीं रहेंगे, अब एक सौ बीस प्रश्न रहेंगे। अब ये हो जाएगा अस्सी आपका विषय से और ये चालीस हो जाएंगे, ये सभी के लिए हो जाएगा। अस्सी जो होगा विषय से रहेंगे और चालीस जो प्रश्न रहेंगे वो सारी ये जो होते हैं उससे रहेंगे। चालीस आपके किससे हो जाएंगे, तो चालीस आपका हो जाएगा जो आपका अब भूगोल हो गया और भी जो चीज़ें हैं करेंट वगैरह सारे जो हैं उससे संबंधित हो जाएंगे। तो ये सभी के लिए हो गया। मेन पेपर 120 नंबर का परीक्षा होगा और 80 इससे 40 उससे। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा मुझे थोड़ा सा कन्फ्यूजन लग रहा है, अगर कोई अगर इसके बारे में कुछ लिख सके तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। क्या वन टू फाइव में ये फिर से दिक्कत नहीं करेगा, क्योंकि वहाँ तो कैटेगराइज करके नहीं किया गया है। ये प्रश्न होना चाहिए कि वहाँ पे क्या जो 120 और 40 वहाँ पे भी तो मेन पेपर है, वहाँ पे भी तो 80 40 का रेशियो है, तो वहाँ पे भी तो आपको दिखाना चाहिए कि हाँ ये 80 वाले हैं और नीचे वाले ये 40 के हैं, दिखाना चाहिए कि पर्यावरण अध्ययन से 80 प्रश्न है, ऐसे करके दे देना चाहिए था। थोड़ा सा क्लियर कट बहुत अच्छे तरीके से एक एक शब्द बोलने से, चलिए हो सकता है हम नहीं समझ पाए, लेकिन थोड़ा सा ऐसा होना चाहिए कि बच्चों को समझ में आए, सभी को समझ में आए। चलिए तो ये हो गया कि 120 नंबर दो घंटे समय मिलेंगे मात्र, 120 प्रश्न रहेंगे, 80 आपका सब्जेक्ट से और 40 आपका जो अदर होते हैं, जो रीजनिंग वगैरह, रीजनिंग तो रहेगा नहीं, रीजनिंग वन टू फाइव में रहेगा, आगे आगे में आपका मैथ वगैरह है जो उससे संबंधित 40 प्रश्न रहेंगे। सिलेबस में ये दिया हुआ है, अच्छे से देख लीजिएगा। तो ये हो गए और निगेटिव मार्किंग आपका रहेगा। इसमें अपेयरिंग वाले को मौका दिया गया है और वो भी उनका परीक्षा इकतीस आठ दो हज़ार तेईस तक हो जाना चाहिए उनको। लेकिन यहाँ पे ये चीज़ क्लियर नहीं हो पा रहा था कि सीटेट वाले जो हैं, जो अभी फॉर्म भरे हैं, उनके साथ क्या होगा। लेकिन मुझे लगता है इसे क्लियर कर देना चाहिए था। क्लियर क्या कर देना चाहिए कि सीटेट जो अभी भरे हैं क्या वो परीक्षा में पास होंगे ही। यहाँ पे क्लियर इन्हें ये कर देना चाहिए था कि जो बीएड वाले हैं ना, जो बीएड कर रहे हैं या डीएलएड कर रहे हैं, उन्हें मौका देना चाहिए था, अगर देना ही चाहते हैं। ये तो होना ऐसा चाहिए था कि जब तक आप फॉर्म भर रहे हैं, ये फॉर्म का डेट आगे बढ़ा के जब तक फॉर्म भर रहे हैं उस समय तक अगर इन्हें लेना है तो फॉर्म का डेट बढ़ा दें, उसी समय तक भरवाएं जब तक आपको देना है। करना तो ये चाहिए था कि फॉर्म का डेट उतना समय तक बढ़वा के और क्या करना चाहिए, उस समय तक आपका जो भी परीक्षा वगैरह है, जो भी रिजल्ट है, उस समय तक हो जाना चाहिए। क्योंकि ये जो है बहाली का है, जो भी है ये नियुक्ति का परीक्षा है। इसके बाद आप क्या करेंगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करेंगे और उन्हें क्या देंगे, जॉब दे देंगे, नौकरी दे देंगे। अब ये जो भी निर्णय हो वो अलग बात है, जितने भी लेटर पड़े हो वो अलग मैटर है, लेकिन जो भी चीज़ें हैं, क्योंकि इससे पहले भी स्टेट हुआ था जिसे आप लोगों ने बहाल नहीं किया, वो अलग मैटर है, लेकिन उस समय तक तो सारी चीज़ें चाहिए था कि अर्हता ये पूरी होनी चाहिए। इस समय हम ये नहीं करें कि इन्हें मौका मत दीजिए, चाहे इनको ये मत कीजिए, मौका दीजिए, आपका सारा चीज़ है का मौका दीजिए, लेकिन इसमें ये क्लियर जरूर होना चाहिए कि ये बी एड डी एल एड के लिए कि सी टेट के लिए। आप तो सी टेट वगैरह बस सारा चीज़ आप कह रहे हैं, जो भी चीज़ें हों, लेकिन इसे भी अच्छे तरीके से, मान लीजिए सीट वो फॉर्म भरते हैं और सी टेट में फेल हो जाए, एग्जाम हो जाता है, उसके बाद रिजल्ट आने पे, तो ये भी प्रश्न बनता है। प्रश्न तो नई नई चीज़ें आएंगे तो प्रश्न तो बहुत सारे बन रहे हैं कि ये सारे जो पॉइंट थे तीन ना, केवल प्रश्न वाले थे। क्लियर हो गया होगा सारा चीज़, मतलब जो मेरे मन में था। अगर कोई इसका आंसर देना चाहे तो ज़रूर दें। अगर हो सकता है कि ज़्यादा अच्छे तरीके से उन्होंने सुना हो, समझा हो, हो सकता है कि सबका अपना सोचने का कंडीशन होता है, समझने का कंडीशन होता है, वो ज़रूर बताएं। इसके बाद आते हैं तीन नंबर पॉइंट पे। यहाँ से अब जो भी चीज़ें हैं वो आपको केवल सुनना है। तीन नंबर पॉइंट में हमने सबसे पहले आपसे कहा था कि डॉक्यूमेंट ज़रूर बनवा लीजिएगा और ख़ास करके इस साल का ज़रूर बनवा लीजिए। अवश्य बन, बन पुराना भी होगा चलेगा, लेकिन कोई दिक्कत नहीं होता बनवाने में। आराम से निवास प्रमाण पत्र बनाइए, क्रीमी लेयर वाला बनवा लीजिए। क्रीमी लेयर वाला इसी साल, ई डब्ल्यू एस वाला इसी साल, जो फाइनेंशियल ईयर पे डिपेंड होता है ना, वो इसी साल का होना चाहिए। जैसे ई डब्ल्यू एस जो होता है ना, फाइनेंशियल ईयर पे होता है, एक साल के लिए वैलिड होता है, तो अप्लाई करके जरूर बनवा लीजिए, पहले भी हमने कहा था। क्रीमी लेयर वाला जो होता है ना, जो बी सी ई बी सी जो लोग बनाते हैं, B C one B C two जो बनवाते हैं, जो भी आप लोग कहें इन्हें B C one B C two, इसका एक ही नामकरण कर देना चाहिए था। चलिए ये जो भी है, तो वो ये जो बनाते हैं B C one B C two वाले, तो ये अपना ज़रूर भी है, क्रीमी लेयर या नॉन क्रीमी लेयर जो भी बनवाते हैं वो ज़रूर बनवा लीजिएगा, ठीक है। और ई डब्ल्यू एस जातीय वगैरह जो भी चीज़ें हैं ये ज़रूर बनवा लीजिएगा। और जो करेंट से संबंधित होता है वो करेंट ज़रूर बनवा लीजिएगा। आज ही अप्लाई कर दीजिए अगर नहीं बनवाया तो, नहीं तो इससे पहले भी जो पहले के होंगे तो उनसे हमने कहा दिया था कि ज़रूर बनवा लीजिए। मार्च अप्रैल के बाद सारा अप्लाई कर दीजिए, तुरंत बन जाता है। आपको टाइम भी मिल गया, बनवा लीजिए। तो जब भी अप्लाई होगा वहाँ पे सारी चीज़ अपलोड करेंगे, ये अच्छा चीज़ है, बहुत ही अच्छा चीज़ है। सारे डॉक्यूमेंट अपलोड करवा लीजिए, बहुत ही अच्छा। और वहाँ पे इन्होंने छाया प्रति का मेरे ख्याल से अभी प्रमाणित करके वो करवाएंगे मेरे ख्याल से। अच्छा चीज़ है कि छाया प्रति करवा लीजिए, चाहे ओरिजिनल करवा लीजिए।
लेकिन मेरे ख्याल से छाया प्रति अगर कहा जा रहा है कि इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि नीचे में छाया प्रति क्या होता है ना, उसका फोटो कॉपी निकाल दीजिए, नीचे में अभिप्रमाणित का बात नहीं कहा गया, लेकिन मेरे ख्याल से होना चाहिए वहाँ पे अभिप्रमाणित करवा लीजिए। अगर आप अभिप्रमाणित करके नहीं करवाते हैं तो डायरेक्ट ओरिजिनल आप जरूर करवाएँ, तब छाया प्रति की क्या जरूरत है, डायरेक्ट उसका ओरिजिनल अपलोड कराएँ, फोटो खिंचवाएँ और डायरेक्ट कलर है तो कलर में आ जाएगा, जैसा भी है मतलब उसी को स्कैन करवा के करवा लीजिए, वो अच्छा होगा। चलिए ठीक है, तो ये अच्छी चीज़ है कि सारा डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है। अब यहाँ पे प्रश्न उठता है कि मान लीजिए जिसका परीक्षा होने वाला वो क्या अपलोड करेंगे, क्या है, तो उनका मेरे ख्याल से कॉलेज से या स्कूल से उनसे लिखवा के ज़रूर अपलोड कर, चाहे हो सकता है उन्होंने कहा है कि एक प्रिंट आउट होगा, उस प्रिंट आउट पे मतलब जो भी वो अपना कुछ बनाएंगे फॉर्मेट होगा उस पर मतलब ये करवा लेंगे शपथ पत्र वगैरह कि हाँ इस समय तक मेरा एग्जाम हो जाएगा, ताकि उन पर आगे भी कार्रवाई हो सके। लेकिन सीटेट वगैरह में तो फिर दिक्कत है। चलिए छोड़िए, तो ये सारी चीज़ डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, तो जिनका मान लीजिए नहीं रिजल्ट वगैरह है उनके लिए कुछ बताया जाएगा, वो उन्हें अपलोड करना है। इसके बाद आवेदन जमा करने के लिए दो तीन सप दो तीन सप्ताह का समय मिलेगा। मेरे ख्याल से ये एक मंथ का था, जो भी चीज़ें हों को ये आपको टाइम मिलेगा दो तीन सप्ताह का। तो ये आवेदन कब से स्टार्ट हो सकता है, तो ये भी यहाँ पे क्लियर कर दे कि ये आवेदन आपका पंद्रह जून के बाद ये स्टार्ट होने के लिए देखा जा सकता है, पंद्रह जून के बाद, क्योंकि स्टेट का जो परीक्षा हुआ था उसका रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा, उसके बाद मार्कशीट वगैरह जो भी चीज़ें हैं। अच्छा, ये चीज़ के वो भी शामिल इसलिए हो रहे हैं ना कि उनका मार्कशीट वगैरह आ जाएगा, तो मेरे ख्याल से रिजल्ट के बाद ही होना चाहिए, रिजल्ट हो जाए उसके बाद ये आवेदन वगैरह शुरू करें, क्योंकि पास फेल का कहानी खत्म हो जाएगा। और रजिस्ट्रेशन जो होगा ना, रजिस्ट्रेशन और आवेदन दोनों एक ही साथ हो जाएगा। हो सकता है कि इससे पहले जो होता था रजिस्ट्रेशन अलग टाइम पे, आवेदन अलग टाइम पे, तो ये अच्छा कर रहे हैं रजिस्ट्रेशन आवेदन वगैरह सारा चीज़ तो एक ही साथ होता है सीटेट वगैरह में, तो ये अच्छा कर रहे हैं कि दोनों एक ही साथ हो रहा है। उसी समय पेमेंट वगैरह सब हो जाए और प्रिंट आउट निकाल लें, ऐसा नहीं कि दो दिन इंतजार करें, ये करें वो करें, वैसा नहीं होना चाहिए। एक ही बार एक ही प्रोसेस में सारा चीज़ हो जाना चाहिए, सीटेट वगैरह में सब जगह होता है। और यहाँ पे email verification, mobile number verification ये वगैरह सारा होना चाहिए। फोटो, थंब, थंब वगैरह का जिक्र था, इनका फोटो लिया जाए, थंब लिया जाए, सारा चीज़ ले लिया जाए। आधार नंबर जरूर लिया जाए, आधार नंबर नहीं आता है तो थंब जरूर लिया जाए। जैसे होता क्या है, अभी आप निवास वगैरह बनाएंगे ना तो दो तरीके से अपलोड होते हैं डॉक्यूमेंट, या तो अपलोड कर दीजिए, नहीं तो आधार वेरिफिकेशन करवा लीजिए। तो ये भी ऑप्शन जरूर रखा जाना चाहिए कि आधार वेरिफिकेशन हो जाए, तो वहाँ थंब की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आधार से वेरिफिकेशन हो जाएगा। अगर नहीं देते हैं तो थंब मांगिए स्कैन करके, ये अच्छा चीज़ है, इस पर कहा भी गया था, मुझे लग रहा है इस पर कार्य भी होना चाहिए। इसके बाद प्राइमरी अभ्यर्थियों को एनसीईआरटी फॉलो करने का सलाह दिया गया है। यहीं पे फिर से कन्फ्यूजन हमने पहले बताया कि एनसीईआरटी या बिहार टेक्स्ट बुक, इन्हें कहना है तो कह दीजिए कि एक से पाँच वाले केवल एनसीईआरटी पढ़ें, एनसीईआरटी में एक से पाँच का मैथ देखें और उसी का आप ये देखें, मैथ हो गया और दूसरा क्या है पर्यावरण अध्ययन, उसी का देखें। ये चीज़ जिक्र कर देते अच्छे तरीके से तो बहुत अच्छा होता है। और बाकी सबके लिए बिहार टेक्स्ट बुक ये लिखा हुआ आता तो बहुत अच्छा रहता है, क्योंकि इसमें बच्चे बहुत कंफ्यूज हो रहे हैं। निगेटिव मार्किंग के बारे में बता दें, निगेटिव मार्किंग मेन पेपर में होगा, यानी पेपर टू में होगा। जो भाषा का जो पेपर होता है, भाषा मतलब ये कि जो क्वालिफाइंग नेचर का जो पेपर है, पेपर वन जो है उसमें नहीं होगा, जिसमें हिंदी इंग्लिश के जो सौ सौ नंबर के जो प्रश्न पूछे जाएंगे तो उसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होगा। दो घंटे समय मिलेंगे और आपका सौ अंक का होगा, आराम से उसे आप दे सकते हैं। थोड़ा सा उसे क्लियर सिलेबस कर देते तो बहुत अच्छा होता, उसका सिलेबस क्लियर कर देते तो बहुत अच्छा होता। तो यहाँ पे निगेटिव मार्किंग के बारे में हमने बता दिया कि पेपर वन में जो हिंदी इंग्लिश का परीक्षा है जो सभी के लिए है, उसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होगा, उसमें तीस अंक लेकर आना होगा। और जो सेकंड है, सेकंड पेपर जो मेन है जिस पे मेरिट आपका बनेगा, तो उसमें निगेटिव मार्किंग आपका रहेगा। तो ध्यान से पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, कितना निगेटिव मार्किंग रहेगा, कितना ऑप्शन रहेगा, ये आगे आपको बताया जाएगा, अभी क्लियर नहीं कहा गया है। मुझे लग रहा है कि चार ऑप्शन उन्हें देने चाहिए, चार ऑप्शन के साथ इन्हें वन फोर्थ रखना चाहिए, थोड़ा सा छूट बच्चों को ज़रूर देना चाहिए, क्योंकि आप मेरिट तो ऑलरेडी बना ही रहे उस हिसाब से। अच्छा, एक चीज़ यहाँ पे मुझे याद आ रहा है कि छः लाख का मेरे ख्याल से कैपेसिटी की बात कहा गया है, तो उतने अभ्यर्थी रहते हैं तो एक ही पेपर देखने को मिलेगा। अगर इससे ज़्यादा होते हैं तो मेरे ख्याल से दो पेपर देखने को मिल सकता है। दो पेपर कहने का मतलब ये कि आज एक एग्जाम हो गया, मान लीजिए पेपर वन में छः लाख से अधिक अभ्यर्थी हो गए, तो आज एक परीक्षा हो गया कुछ अभ्यर्थियों का, फिर अगले दिन या जब भी डेट हो उस दिन भी कुछ अभ्यर्थी छः लाख से अधिक है तो उनका भी परीक्षा देखने को मिल सकता है। ऐसा हो सकता है अगर छः लाख से ज़्यादा अभ्यर्थी होते, नहीं होते तो बस एक ही पेपर होगा। इसके बाद एक जून 2023 से पहले विज्ञापन यानी कल तक विज्ञापन आपको मिल जाएगा। केवल वाणिज्य में विषय चुनाव होगा, यानी उसमें क्या-क्या देना है तो उन लोगों के लिए थोड़ा सा हल्का हो गया कि तीनों में से कोई एक चूज करना होगा, उसी से संबंधित उनको प्रश्न देखने को मिलेंगे, बाकी सब में किसी में भी नहीं है। तो ये था मेरे ख्याल से सारे अपडेट, और मुझे नहीं लगता कि कोई भी प्रश्न अब बच रहा है। शायद कुछ पॉइंट अगर हम भूल रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बता दीजिएगा। और एनसीईआरटी वाला जो था वो सारी चीज़ तो हमने रख दिया है, सारे जो भी प्रश्न हैं, और मुझे नहीं लगता कि कोई भी ये होगा। उसके बाद जैसे विस्तृत जब सिलेबस आता है उस पर भी हमको, हम चर्चा कर लेंगे, लेकिन ज़रूर इन्हें कुछ चीज़ें ज़रूर क्लियर कर देना चाहिए था, या सिलेबस में उसे ज़रूर इंक्लूड करके देना चाहिए था। अब जो भी वजह हो, लेकिन जो बच्चे चाहते हैं तो उसमें तो कुछ ना कुछ करना चाहिए था। अगर आप निगेटिव मार्किंग रख रहे हैं, सारा चीज़ रख रहे हैं, तो थोड़ा सा सहूलियत बच्चों को देना चाहिए था, क्योंकि ये पहली बार इस तरह का परीक्षा देने जा रहे हैं। इतने दिनों से इंतज़ार करने के बाद, लगभग चार सालों से इंतज़ार कर रहे हैं नौकरी का, लेकिन नौकरी तो इन्हें नहीं मिला, लेकिन एक परीक्षा इन्हें ज़रूर मिल गया है। तो थोड़ा सा सहूलियत देते हुए अच्छे तरीके से सारी चीज़ों को देखते हुए परीक्षा लेना चाहिए।
और रहा बात रिपेयरिंग वगैरह लेने के लिए बात का, और इसमें केवल बिहार वाले ही अप्लाई करेंगे, दूसरा कोई अप्लाई नहीं कर सकता, ये भी हम आपको क्लियर करते हैं। और भी जो चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें जो अर्हता से संबंधित है, वो शिक्षा विभाग का ही फॉलो होगा। तो हमने कहा कि एस्टेट 2019 में जो भी अर्हता था, वही लगभग रहेगा 19 वालों के लिए। और जो भी अर्हता है वन टू फाइव के लिए, वन टू फाइव के लिए रहेगा, नाइन टू टेंथ के लिए जो है नाइन टू टेंथ के लिए रहेगा, एलेवन ट्वेल्थ के लिए जो है एलेवन ट्वेल्थ के लिए रहेगा। और यहाँ पे हाँ एक और प्रश्न बनता है, अब जो क्वालिफाइंग करने का होगा तो मान लीजिए 120 नंबर है, एक सौ एक सौ बीस नंबर का हो गया, तो 120 का अगर 40 परसेंट पे क्वालिफाइंग नेचर है तो कितना नंबर लाना होगा, तो 40 बट्टे सौ, इससे बट्टा इससे ये जीरो कट गया और इससे ये जीरो कट गया, तो आपको कितने नंबर लाना होगा, बारह चौबीस बारह छत्तीस बारह चौका अड़तालीस नंबर। अब आपको 120 में 48 नंबर लाना होगा, जहाँ तक एग्जैक्ट मुझे याद है 40 परसेंट अगर ये है रिजर्व मतलब ऑन रिजर्व कैटेगरी का है, चालीस प्रतिशत अगर उत्तीर्णांक है तो 48 नंबर निश्चित रूप से लाना होगा। इससे अधिक आप ले लाते हैं तभी आप मेरिट में गणना करने योग्य होंगे, इससे कम आते हैं तो फेल हो जाएंगे। अगर बात किया जाए ये आरक्षण वाला, मेरे ख्याल से जो महिला वगैरह हैं इन लोगों का शायद थर्टी टू है, तो इन लोगों का मेरे ख्याल से उनतालीस नंबर वगैरह के करीब में होगा 120 में लाने के लिए। लेकिन 40 नंबर समझिए, 40 नंबर लेके आइए, उससे अधिक लेके आइए, तभी आपका गणना होगा। तो ये भी मेरे ख्याल से इस वीडियो में शामिल हो गया कि ये भी प्रश्न अगर आप पूछ रहे होंगे तो ये भी शामिल हो गया। और भी कोई प्रश्न मुझे तो नहीं लग रहा कि और भी कोई प्रश्न मेरे नज़र में कोई छूट रहा हो। उत्तीर्णांक भी हमने समझा दिया, सारा चीज़ स्टेप बाय स्टेप समझा दिया। और जब ये आएगा तो उसमें और विस्तृत रूप से आएगा तो वहाँ भी कुछ मेरे ख्याल से कुछ छूटना नहीं चाहिए, वहाँ पे भी समझने की कोशिश, समझने और समझाने की कोशिश किया जाएगा। और कुछ चीज़ें छूट गया या हमने कुछ गलती से कुछ चीज़ें कह दिया है तो उसे भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, उसे हम ज़रूर पिन करने की कोशिश करेंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक देखते रहें, बने रहें Hindi Club पे। धन्यवाद, बाय बाय।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।